हेलो गाइज, वेलकम टू क्रिप्टो न्यूज बिटकोइन की सेल्स आर्जेंटीना और ब्राजील में बहुत जादा बढ़ चुकी है और उनकी जो लोकल करंसीज है वो वीक हो चुकी है ब्राजील और अर्जेंटीना की जो करंसीज थी वो पहले ही लॉसेज में चल रही थी बहुत ही खराब उनकी एकॉनमी की शेप थी ये पैंडमिक जो कोरोना वाइरस या कोविड नैंटीन के साथ आया है उसके कारण कुछ नहीं हुआ था उनकी एकॉनमी पहले ही लॉसेज कर रही थी उनकी जो कॉस्ट से वो पहले ही जादा चल रही थी तो अब जो इन्वेस्टर्स है या जो लोग है अर्जेंटीना ब्राजील के वो चाहते हैं कि उनके पास एक स्टेबल इंकम का सोर्स हो जाए तो उसके लिए वो क्या कर रहे हैं कि वो बिटकॉइन में इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर रहे हैं इसकी वज़ा से जो भी एक्सपर्ट्स है उनका मानना है कि ब्राजील और अर्जेंटीना की जो भी एकॉनमी है वो थोड़ी उपर आई है क्योंकि उसमें जो investors हैं उनके returns बढ़ रहे हैं और जो उनकी economy की हालत पूरी तरह से खराब हो चुकी थी उसमें थोड़ी मदद मिल रही है पूरा जो world है वो ध्यान दे रहा है DeFi पर और उसका जो market cap time के साथ बढ़ता जा रहा है क्योंकि लोग interested है उसमें invest करने में अपनी amounts lock-in करने में लेकिन वही पर अभी Argentina और Brazil में लोग खरीद रहे हैं bitcoins जो investors पहले ही bitcoins में invest कर चुके हैं वो अब ध्यान दे रहे हैं loans लेने या देने में DeFi market पर Argentina, Brazil और Turkey के जो economy है वो बहुत जादा पीछे चल रही थी तो वहां के लोगों ने अब उसमें interest create करना start किया है अब ये समझना start किया है कि किस तरह से crypto currency bitcoin में वो investment कर सकते हैं और trading कर सकते हैं देखना हमें यही होगा कि ये जो economies है वो grow कर रही है इसकी वज़ा से तो उनकी government regulations लाके इसे प्रोथसाहित करती है और लोगों को convince करती है कि आप हमारी currency को छोड़ कर crypto currencies इस्तेमाल करें या फिर वो ये नहीं चाहती और ये regulations लाती है कि वहां पर bitcoins नहीं use किया जा सकते हैं क्योंकि uncertainty है इसलिए लोग ज़ादा invest नहीं कर सकते हैं लेकिन लोग फिर भी बढ़ चड़ कर इसमें invest कर रहे हैं और bitcoins खरीद रहे हैं जिसकी वज़े से bitcoin में activity आ रही है जैसे कि हम पहले trend से देख ही रहे हैं कि bitcoin का जो price है वो बढ़ता चला जा रहा है starting उसमें 9600 के एक rise से हुई थी और अब उसकी value 11400 डॉलर से भी ज़ादा बढ़ चुकी है हो सकता है कि ये time के साथ और ज़ादा बढ़ा rise लेकर आए जिसकी वज़े से जो investors हैं उन्हें फाइदा हो तो अब हमें यही देखना है कि world में जो cryptocurrencies को लेके steps लिये जा रहे हैं वो cryptocurrencies को कौन सी नहीं उंचाईयों पर लेकर जाते हैं और उसकी वज़ह से investment कितनी ज़ादा बढ़ती है इस वीडियो पर like, share और comment जरूर करें और हमें comment section में जरूर बताएं कि आप क्या नया content देखना चाहेंगे अगर आपको finance की दुनिया में बहुत interest है तो हमारे channel को subscribe जरूर करें और bell icon दबाना ना भूले ताकि आप हमारा कोई भी नया वीडियो मिस ना करें